हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमीन बिग बॉस में मधुरे मातुली और विशाल अदिते सेंग के बीच हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला रियालिटी शो में शायद ही पहली बार ऐसा हुआ होगा जब किसी कंटेस्टन की दूसरे घर वालों ने बरतन से पिटाई कर दी हो जिहां जब से मधुरे मातुली की एंट्री हुई है तब से आए दिन उनके और विशाल के बीच में तूतू मैमे चलती ही रहती है लेकिन अब ये तूतू मैमे नहीं बल की हाता पाई पर उतराए है पहले मधुरे माने विशाल को चपल से मारा और हाल ही में वो विशाल को फ्राई पैन से मारती नज़र आई थी मधुरे मा के हिंसात्मक रवाईय के बाद बिग बॉस ने दोनों को वीकेंड के वार तक पिंजरे में बंद रहने की सजा सुनाई है लेकिन विशाल ने एक बार फिर शोड़ने की रट लगाई वही इसके बाद मधुरे मा तुली से जुड़ी एक खबर हाथ लगी है जिसको जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे दरसल खबर है कि मधुरे मा तुली इस हफते बिग बॉस के घर से बाहर हो जाएंगी रिपोर्ट्स की माने तो मेकर्स बीते हफते ही मधुरिमा तुली को बाहर करना चाहते थे लेकिन उनके और विशाल की रडाई की वज़े से ये फैसला टाल दिया गया था अब जब मधुरिमा ने दूसरी बार भी ऐसी हरकत कर दी है तो मेकर्स उन्हें शो से निकालना चाहते हैं वैसे आपको बता दे मधुरिमा शो को खास कंटेंट भी नहीं दे पा रही है इसी वज़े से बीते हफते भी मधुरिमा तुली को सबसे कम वोट मिले अब इन बातों से तो यही लग रहा है कि इस हफते मधुरिमा तुली के गेम का एंड हो जाएगा बताते चलें कि मधुरिमा की मा चाती है कि वो इस खेल में बनी रहे और आगे तक जाए उनकी मा उनके पूरी तरह से सपोर्ट कर रही है हाली में मधुरिमा की मा ने विशाल आतित सेंग को भी खरी कोटी सुनाई थी वैसे आपको क्या लगता है मधुरिमा के इस रवये को देखते वे उन्हें घर से बाहर कर देना चाहिए या नहीं आप हमें कमेंट में जरूर बताओं और बिग बॉस से जड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हैं इंसाइड नियूस के साथ